हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे इजी ब्रेकफास्ट रेसिपी मसाला मम्रा यह रेसिपी बनाने में बहुत ही ज्यादा इजी है और खाने में भी अच्छी लगती है आए देखते हैं से कैसे बनाएंगे इसके लिए मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है और मम्रा का अधा पैकेट मैंने मम्रा का इसमें डाल दिया है बरतन में अब मम्रा को हम दो से तीन बार अच्छे से पानी से वाश कर लेंगे फर्स्ट वाश में इसे हम थोड़ी देर सोक करेंगे इसके बाद इसका पानी निथार देंगे ऐसे करके हम इसे दो से तीन बार दो लेंगे अब गैस पर एक कड़ाई रखेंगे उसमें 4 टेबल स्पून जितना ओईल लिया है मैंने ओईल गरम होने पर इसमें राई डालेंगे हाफ टी स्पून जितनी राई चटक गई है अब इसमें मैंने एक मीडियम साइज का बारी कटाव प्याज डाला है प्याज को इसमें अच्छे से फ्राय कर लेंगे प्याज को मैंने थोड़ी देर फ्राय कर लिया है अब इसके बाद इसमें बारी कटी भी हरी मिचली है एक छोटी वह डाल देंगे और उसे भी चला लेंगे एक बार अब यहां मैंने एक मीडियम साइज का टमाटर लिया है बारिक कटावा वो भी इसमें डाल दिया है उससे भी थोड़ी तेर पका देंगे इसमें मसाले हलके से गल गए है टमाटर प्याज आभ इसमें मैंने नमक डाला है नमक लाल मिर्ची पाउडर हल्दी पाउडर सभी मसाले आप स्वाद अनुसा डाले इसके बाद इसमें मैंने मैगी मसाला का हाफ पैकेट डाल दिया है सबी मसालों को मिक्स करके इसके अंदर मम्रे डालेंगे और मम्रे को मसाले के अंदर अच्छे से मिला लेंगे मम्रों को उपर से लिच्छे के और अच्छे से चलाते हुए सारे मसाले में मिक्स कर लेंगे मुझे हाँ थोड़ी लाल मिर्ची कम लग रही थी तो मैंने डाल दी है मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते है सब यह मम्रों को अच्छे से मिक्स करेंगे इसके बाद मैंने इसमें कटावा हरादनिया डाला है इस स्टेज पर मसाला मम्रों बनके रैड़ी हो चुका है दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें यह देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है आप इस रेसिपी को जरूर ट्राय करें थैंक्यू फो वाचिंग